जय श्री राम भक्तों, ब्रह्मांड का सबसे प्राचीन और महाशक्तिशाली मंत्र आज हम आपको बताएंगे, जिससे आप जब चाहें जो चाहें वही तुरंत प्राप्त कर सकते हैं। भक्तों, इतना तो आप जानते ही हैं कि इस ब्रह्मांड में अनंत कोटि नाम हैं और अनंत कोटि मंत्र हैं, लेकिन जो सबसे प्राचीन मंत्र है वो तो प्रभावशाली होगा ही होगा, क्योंकि जितने भी मंत्र बने हैं और जितने भी नाम बने हैं वो सब उसके बाद में आए हैं। तो वो कौन सा नाम है, कौन सा मंत्र है, चलिए जानते हैं। संसार के रचयिता ब्रह्मा के एकाग्रचित होने पर उनके हृदय आकाश में एक ध्वनि उत्पन्न हुई, जिसका अनुभव श्रवण इंद्रिय की वृत्ति एकाग्र हो जाने पर हम लोग भी कर सकते हैं। लेकिन उसको सुनने के लिए क्या करना पड़ेगा? हमारी जो श्रवण इंद्रिय है, जिसे सुनने की शक्ति है, उसको हमें एकाग्र करना पड़ेगा। और उसी को वेदों के ज्ञाता ओमकार बिंदु कहते हैं। किसको कहते हैं? जो मन को एकाग्र और श्रवण इंद्रिय को एकाग्र करने पर जो हमारे अंदर से ध्वनि सुनाई देगी उसको ओमकार बिंदु कहते हैं। मगर वह नाद बिंदु इन बाह्यों कानों से सुनने या लिखने एवं बोलने का विषय नहीं है। ऐसे नहीं सुन सकते आप उसको, न ही कोई उसकी उत्पत्ति को जानता है। यही शब्द स्वयं प्रकाशमान होने से आदि अंत रहित लिंग कहलाता है। यही शब्द सभी वेद शास्त्रों का सनातन बीज मंत्र है, बीज मंत्र ये। जब मनुष्य इस अंदर के शब्द को अंतर में ही सुनने लगता है, तब वह सच्चा असली भक्त कहलाता है। और जब मनुष्य इस अंदर के शब्द को अंतर में ही सुनने लगता है, उस समय वह जो भी चाहे, जो भी मांगे, उसे तुरंत ही मिल जाता है। और इसी शब्द को संतों का नाम, सत्य नाम, अखंड नाम, पावन नाम, अमृत नाम, ओम नाम, हक नाम, सत नाम, गैबी आवाज, सीक्रेट गोल्डन ऑफ होली नाम, सार नाम, आदि नाम, सोहंग मंत्र अथवा महामंत्र भी इसी ओमकार शब्द को कहा जाता है।
शास्त्र ये कहते हैं कि यह ओमकार ही पर ब्रह्म है। इसे जो जानकर इससे जो कुछ भी मांगता है, जो कुछ भी चाहता है, वह इसे तुरंत ही मिल जाता है। ओमकार शब्द का अर्थ है सर्वव्यापक, सर्वाधार, सर्वनियंता और सबका पालन पोषण करने वाला। तो जो भी व्यक्ति इस ओमकार का ध्यान करता है, जप करता है, इसका उच्चारण करता है या इसका श्रवण भी करता है प्रतिदिन, तो जो वो चाहता है उसको वो इच्छित वस्तु जरूर मिलती है। क्योंकि भगवान नाम, ये नाम ही है, ये वही नाम है जिसके बारे में हम आपको बताते हैं। भगवान नाम को कल्प वृक्ष कहा गया है और कल्प वृक्ष से तुम जो मांगोगे, जब मांगोगे, वो तुम्हें तुरंत ही मिल जाता है। तो ये ओमकार शब्द, ओमकार मंत्र सबसे प्राचीन और महाशक्तिशाली मंत्र है और यही जो सब जगह व्याप्त है, इसी को सबने भजने के लिए, जपने के लिए कहा। नानक जी कहते हैं, एको सुमरो नानका जो जल थल रहे समाए, और दूजा काहे सुमरिए ते जन्म ते मर जाए। तो एक वही एक है जो जल थल में समाया हुआ है, उसको आप भजेंगे, जपेंगे, क्योंकि उसके बाद ही सब कुछ इस सृष्टि पर आया है। और हंस नाम भी सब में व्यापक है, इसी से प्राणी जिंदगी को व्याप्त हो रहे हैं, इसलिए सबका आधार यही ओमकार सोहंग है। जो इसे जपेगा वो तुरंत ही सब कुछ पालेगा। तो अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम भक्तों।